हेलो फ्रेंड्स, सर्दियों में कमर दर्द, घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द से सभी परेशान रहते हैं। इसका रामबाण इलाज के रूप में मैं लेके आई हूँ अलसी और methi के लड्डू। एक लड्डू रोज खाइए, सारे दर्द को भगाइए। आइए देखते हैं पूरी रेसिपी को।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेसिपी।
alsi और methi का लड्डू बनाने की मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री लिया है। इसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नाम और क्वांटिटी डाल दूँगी। एक कढ़ाई को गैस पे गरम करेंगे लो मीडियम फ्लेम पर, और यहाँ पर मैंने 400 ग्राम alsi लिया है, इसे तीसी भी बोलते हैं। इसे हम जो है लो मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे पेशेंस के साथ। तेज़ आंच पर नहीं भुनेंगे, नहीं तो ऊपर से ये डार्क ब्राउन हो जाएगा और अंदर से कच्चा रहेगा। ये जब हम भुनेंगे तो इसमें से आवाज़ आना शुरू होगा और आवाज़ आना कम हो जाए तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए हमारा alsi भुन रहा है और मैं ये आपको वीडियो में दिखा रही हूँ कैसे चिटक रहा है alsi। इस तरह से जब आप भूंजिएगा तो alsi चिटकने लगेगा, इसमें से आवाज़ भी आने लगेगा। और जब ये इसका कलर बदल जाए और आवाज़ आना कम हो जाए तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। alsi हमारा भुन गया है, देखिए इसका कलर देखिए, और इसे जो है एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे ठंडा होने के लिए। कढ़ाई में ही मैंने यहाँ पे 50 ग्राम methi के दाने लिए हैं। methi के दाने को भी लो फ्लेम पर हमें भुनना है। कलर चेंज होने तक एकदम लाइट ब्राउन होगा, उसके बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। देखिए कैसे methi कलर बदल रहा है। methi हमारा भुन गया। गैस का फ्लेम बंद करके इसे हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे ठंडा होने के लिए। इसे भी हम भून लिए। नेक्स्ट यहाँ पर मैंने एक किलो चावल का आटा लिया है। अगर आपके पास बड़ा कढ़ाई है तो उसमें आप भुनिए। यहाँ पर मैं दो बार में भुनूँगी, थोड़ा थोड़ा करके लो फ्लेम पर। इसमें तेल या घी नहीं डालना है। जैसे जैसे ये चावल का आटा भुनेगा उतना ही फ्लफ़ी हल्का होता जाएगा। या चावल के आटा भुनने का यही पहचान है। और इसे हम एक बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हमको लड्डू के लिए मिक्सचर तैयार करना है। और बचे हुए आटा को भी हम इसी तरह से लो मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। बचे हुए आटा को भी मैं कढ़ाई में डाल करके भून ले रही हूँ इसी प्रोसेस से। जब ये भुन जाएगा तो ये भी एकदम हल्का हो जाएगा। देखिए हमारा आटा भुन गया है, एकदम फ्लफ़ी हो गया है। और इसे भी बड़े वाले बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यहाँ कढ़ाई में मैंने घी डाला है चार चम्मच, और यहाँ पर मैं गोंद भूनूंगी। पहले गैस तेज करके घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे और फिर लो मीडियम फ्लेम पर हमको इस गोंद को भूनना है। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम गोंद लिया है और शिफ्ट वाइज थोड़ा थोड़ा करके मैं यहाँ पर गोंद भून रही हूँ। एक साथ गोंद को नहीं डालेंगे, नहीं तो कुछ गोंद कच्चा रह जाएगा और कुछ जल जाएगा। थोड़ा थोड़ा करके गोंद को हम भूनेंगे शिफ्ट वाइज थोड़ा थोड़ा। ये देखिए मैं यहाँ पर सारे गोंद को इसी तरह से भून लूँगी। कढ़ाई में तेल घी।
नहीं डालेंगे, घी वाली ही कढ़ाई है, इसी में मैं ड्राई फ्रूट्स भून रही हूँ। यहाँ पर मैंने खरबूजा का बीजा लिया पच्चीस ग्राम पच्चीस ग्राम सफ़ेद वाली तिल है, इसे भी डाल देंगे और साथ में डालेंगे पच्चीस ग्राम काजू। टूटे हुए काजू लिए हैं क्योंकि इसे हमें पीसना है और साथ में डालेंगे यहाँ पर पच्चीस ग्राम बादाम। इसे भी हमें एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। इन सारे ड्राई फ्रूट्स को हमको रोस्ट कर लेना है। आप क्वांटिटी अपने इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप यहाँ चाहें तो नारियल का बुरादा का भी यूज़ कर सकते हैं, ग्रेट किए हुए सूखे नारियल का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने makhana लिया है एक कटोरी, आप इसकी भी क्वांटिटी चाहें तो आप ज़्यादा कर सकते हैं। पौष्टिक बहुत होता है और देखने में भी लड्डू में बहुत अच्छा लगता है। Makhana हमारा भुन गया, इसे भी हम दूसरे बर्तन में डाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने किशमिश लिया है, इसे सभी जो ड्राई फ्रूट्स हम भुने थे उसके साथ नहीं भुनेंगे क्योंकि इसको पीसना नहीं है और ये बहुत जल्दी जल जाता है। ये देखिए हमारा किशमिश भुन गया और इसे जो है कटोरी में डाल लेंगे। यहाँ पर मैंने एक किलो गुड़ लिया है और गुड़ के छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने यहाँ पर तोड़ लिया है। गुड़ की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखेंगे क्योंकि अलसी बहुत कड़वी होती है और methi भी कड़वा होता है, इसलिए जो है जितना मैंने यहाँ पर चावल का आटा लिया है उतना ही गुड़ लिया है और उसमें एक कटोरी या वन फोर्थ कप पानी डालेंगे। गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और इसे मेल्ट होने तक हमको पकाना है। इसके चाशनी की ज़रूरत नहीं है। जब तक हमारा गुड़ मेल्ट हो रहा है तब तक हम इन सारी चीज़ों को पीस लेते हैं। सबसे पहले methi दाना को पीस लेते हैं। ये ठंडा हो गया है और इसका एकदम फाइन पाउडर बनाना है। दरदरा पाउडर नहीं बनाना है। मुँह में अगर इसके क्रंच आएँगे तो बहुत कड़वा लगेगा, इसलिए इसका पाउडर एकदम हम फाइन तैयार करेंगे। देखिए methi दाने हमारे एकदम पीस के तैयार हो गए हैं और इसे बड़े वाले बर्तन में हम डाल देंगे जिसमें हम चावल का आटा रखे हैं। और साथ में अब ये हम अलसी को भी पीस लेंगे ग्राइंडर में। इसको हमें पाउडर नहीं बनाना, इसको हमें डो फॉर्म में कन्वर्ट करना है। इसको हमें पीसते पीसते इतना पीसना है कि ये जो डो जैसा बन जाए, अलसी तेल छोड़ दे। ये देखिए आप देख रहे हैं ना, एकदम से इसमें मैंने कोई तेल घी नहीं डाला है, अलसी अपना ऑयल छोड़ा है। इसलिए इस तरह से पाउडर वाला फॉर्म में हमें नहीं तैयार करना है। जो कटोरी में मैंने दिखाया वो भी अलसी ही है, लेकिन वो पाउडर फॉर्म में, उसे जब बहुत ज़्यादा पीसेंगे तो इस तरह से ऑयल छोड़ देगा अलसी। इस तरह से अलसी को भी हम चावल के आटा के साथ निकाल देंगे और फिर ये गोंद जो भुने हैं उसे भी हम दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो कटोरी से प्रेस करके भी इसको दरदरा कर सकते हैं, चाहें तो बेलन से प्रेस करके कर सकते हैं। मैंने ग्राइंडर में ही डाल करके थोड़ा सा चलाया और वो दरदरा हो गया। और इसके बाद हमको जो ये मखाने भी दरदरा पीसना है। छोटे छोटे से क्रंच रहने चाहिए, देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पर मैंने इसके क्रंच जैसे तैयार कर लिए हैं।
अब लास्ट में यहाँ पर ये जो मैंने ड्राई फ्रूट्स एक साथ भुने थे, तिल के साथ, काजू, बादाम, ये सब, इसको भी हमें पीस लेना है। ये एकदम कोई इसको पाउडर टाइप का कर लेना है, क्योंकि अधिकतर ये हड्डियों की प्रॉब्लम उम्रदार लोगों की होती है और जिनके दांत की प्रॉब्लम होती है। यहाँ पर मैंने डाला एक बड़ा चम्मच अदरक का पाउडर और एक छोटा चम्मच इलायची का पाउडर। यहाँ पर डालेंगे किशमिश किशमिश को पीसे नहीं है, इसको भी ऐसे ही डाल देते हैं ऊपर से और हाथ से सारे सामग्री को एक साथ मिला लेते हैं चावल के आटे में। थोड़ा सा अच्छे से मिलाइएगा क्योंकि यहाँ पर जो अलसी है दो फार में वो मिलाने में दिक्कत होता है। अच्छे से प्रेस करके दोनों हाथों के बीच में प्रेस करके हमको इसे मिक्स करना है। एक हाथ के ऊपर रखेंगे और दूसरे हाथ से प्रेस करेंगे और फिर जो गुठलियाँ हैं उसे तोड़ते जाएँगे। इसमें गुठलियाँ नहीं हैं, ये अलसी की गुठलियाँ हैं। यहाँ पर हमारा गुड़ भी पिघल चुका है और इसको चाशनी हमें चेक नहीं करना है। इस गैस का फ्लेम हम बंद करेंगे और इस गुड़ मेल्टेड गुड़ गुड़ को ये चावल के आटा में हम डाल देंगे और साथ में डालेंगे चार पाँच चम्मच desi ghee. आप घी अपने इच्छा अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है कि बहुत ज़्यादा इसमें घी चाहिए। यहाँ पर सारे गुड़ को जो है आटा के साथ मिक्स कर देना है। ये हमारा अच्छे से चावल के आटा में गुड़ मिक्स हो चुका है। गुड़ की जो चाशनी है वो मिक्स हो गई है। इसे हाथ से नहीं करना है, इसे चम्मच से या स्पेचुला से या छनौटा से करिए। अब लड्डू बनाने के लिए हमारा मिक्सचर तैयार। हाथ में desi ghee ग्रीस करके इस तरह से फटाफट हम जो है लड्डू बांधेंगे। आप साइज़ छोटा बड़ा अपने इच्छा अनुसार कर सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा लड्डू तैयार हुआ है। मीडियम साइज़ का लड्डू मैंने यहाँ पर बनाया है। एक लड्डू आप दिन में रोज़ एक लड्डू खाइए और हड्डी की सारी प्रॉब्लम आपकी दूर हो जाएगी। जाड़े में हड्डी की प्रॉब्लम अधिकतर बड़े सभी को हो जाती है। किसी को घुटनों की दर्द होता है, किसी के कमर का दर्द। इस तरह की लड्डू की रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। मैं एक लड्डू आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा ये लड्डू बना हुआ है। ये आप महीनों कंटेनर में, टाइट कंटेनर में आप स्टोर करके रख सकते हैं और खा सकते हैं और हड्डी की प्रॉब्लम को दूर भगा सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अपडेट रहने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।